जय हिंद दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, जिन भी स्टूडेंट का जो है थर्ड Merit List में नेम नहीं आया था, अब वो 4th Round में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और 4th Round की जो चॉइस फिल है वो कब स्टार्ट होगी, 4th Round की Merit List कब आएगी, या जिन भी स्टूडेंट का थर्ड Merit List में नेम आ गया था परंतु उनको जो है वो ट्रेड नहीं चाहिए था, अपना मनपसंद ट्रेड चाहिए, या वो स्टूडेंट जिनका जो है थर्ड Merit List में कॉलेज में नेम तो आ गया था लेकिन उनके घर से काफ़ी दूर जो है कॉलेज पड़ रहा था, तो ये सारी कुछ जो है सॉल्यूशन इसका जो है इस वीडियो के अंदर लेकर आया हूँ। आशा करता हूँ आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा जो है हमारी वीडियो से हेल्प मिलेगी। तो जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल पर जो है पहली बार विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक करें, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है हमारे चैनल पर ITI से रिलेटेड जो है न्यू न्यू अपडेट आपको इन्फॉर्मेशन जो है टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले जो है हम जानते हैं कि आपका जो 4th Round है ना, जो आपका 4th Round है उसका जो है चॉइस फिल है वो कब से स्टार्ट होने वाला है। तो देखिए दोस्तों, आपका जो 4th Round की जो चॉइस फिलिंग है ना वो आपके 20 तारीख से जो है स्टार्ट कर दिया जाएगा और 22 तारीख जो है आपका लास्ट डेट होगा, यानी 2 दिन का आपको समय मिलता है अपना जो है चॉइस फिल को आ, फिल करने का। यानी जिन भी स्टूडेंट को अगर जैसे उन्होंने 2-3 कॉलेज फिल किया था, अगर, अगर वो चाहते हैं कि मेरे को 4-5 कॉलेज को फिल करना है ताकि ज़्यादा चांस आ जाए, तो वो इसके अंदर जो है चेंज आउट कर सकते हैं, अपना बदल सकते हैं, या फिर ट्रेड वगैरह जो है इसके अंदर चेंज कर सकते हैं और ऐड भी कर सकते हैं न्यू, ठीक है। तो वो उनके लिए जो है ये टाइमिंग होगा और ये जो डेट दिया हुआ है 20 तारीख से 22 तारीख तक के आपको ये चीज़ें जो है कर लेनी है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों 4th Round की जो Merit List है, ठीक है ना, यानी कॉलेज के अंदर कब नेम आता है, कैसे चेकआउट करने, वो वाला जो ऑप्शन है ना, यानी जो Merit List आएगी 4th Round की, वो Merit List आपकी आएगी 27 अगस्त को दोस्तों, ठीक है। 27 अगस्त को जो है Merit List आएगी, उसके अंदर जो है आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपका नेम आया है या नहीं आया, ठीक है ना। तो आप जो है ये 27 अगस्त को जो है आप चेकआउट करेंगे तो आपको पता चल गया कि आपकी 4th Round की जो चॉइस फिलिंग है वो कब से स्टार्ट होनी है और जो आपकी 4th Round की जो Merit List है वो कब आएगी, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं उन स्टूडेंट का जिनका थर्ड Merit List में जो है नेम तो आ गया था परंतु उनका जो है मनपसंद ट्रेड नहीं मिला था, या फिर जो भी उन्होंने फिल किया था ना उसके मुताबिक जो है उनको ट्रेड नहीं मिला था, एक्स्ट्रा मिल गया था, ठीक है, जो उन्हें नहीं चाहिए था। एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करूँगा, आशा करता हूँ आप लोगों को समझ आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों, एक स्टूडेंट हैं, ठीक है ना, सपोज करना है आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू कि एक स्टूडेंट हैं आपके जिन्होंने जो है 4 ट्रेड को जो है फिल किया है। कितने ट्रेड को? 4। जैसे कि उन्होंने एक ट्रेड फिटर, एक ट्रेड है आपका इलेक्ट्रीशियंस, और एक ट्रेड है आपका मशीनिस्ट, और एक ट्रेड है आपका टर्नर, ठीक है ना। अब उन्होंने 4 ट्रेड को तो चॉइस कर लिया, लेकिन उनका जो मनपसंद ट्रेड था ना वो क्या था, फिटर था।
ठीक है ना। अब जो है मनपसंद तो उनका फिटर था, लेकिन उनका नेम आ जाता है टर्नर के अंदर। तो अब वो सोचने लग जाते हैं कि मैं टर्नर के अंदर जो है एडमिशन लूँ या नहीं लूँ, ठीक है ना। और कई सारे जो स्टूडेंट होते हैं वो जो है अपने सिर्फ मनपसंद ट्रेड को ही लेना चाहते हैं और जो भी एक्स्ट्रा में आता है उनका नेम तो वो जो है नहीं करते हैं और वो नेक्स्ट राउंड के लिए पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जब तक जो है अगर आप ऐसी गलती करते रहोगे तब तक जो है ऐसे ही आपका जो है अलग-अलग जो है ट्रेडों में जो है नेम आएगा, ठीक है ना। तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, ये सुन लीजिए कि जो भी स्टूडेंट अब जो है 4th Round में जो है चॉइस फिलिंग करेंगे तो उनके लिए जो है एक शर्त है दोस्तों, ये वो शर्त ये है कि मान लिया किसी स्टूडेंट को जो है फिटर ट्रेड चाहिए तो अब वो सिर्फ ओनली सिर्फ फिटर ही ट्रेड को चॉइस करेगा। भले आप दिल्ली के 4-5 कॉलेज में अप्लाई कर सकते हो, लेकिन वो फिटर ही अप्लाई करेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपने कोई दूसरा जो है अगर चॉइस किया तो फिर जो है आपको एडमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है ना। क्योंकि बार बार जो है अपग्रेड करना काफ़ी दिक्कत की बात है। कई बार क्या होता है ना कि जो ITI की टीम है वो सोचते हैं कि ये बार बार जो है अपग्रेडेशन कर रहे या जो है एडमिशन नहीं ले रहे, नाम आने के बावजूद भी, तो इनका नेम जो है लिस्ट से ही हटा दिया जाएगा, तो ऐसा भी हो सकता है। तो इसीलिए जो है इस बार 4th Round में जो है आपको ऐसा ही करना है कि जो भी आपका मनपसंद ट्रेड है तो सिर्फ आप ट्रेड को आ, कई सारे कॉलेज में जो है फिल कर सकते हैं, लेकिन जो है एक्स्ट्रा अगर आप ट्रेड को चॉइस करोगे तो फिर जो है आपका उसमें नेम आ सकता है और जो है एडमिशन आपको लेना भी पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये जो है आपका सॉल्यूशन ये है कि जैसे ही 4th Round में चॉइस फिलिंग ओपन कर दिया जाएगा और जो भी आपने 4-5 ट्रेड को चॉइस किया हुआ था तो सबसे पहले आपको काम यही करना है कि आपको जो भी मनपसंद, अगर फिटर मनपसंद है तो फिटर को सिर्फ ऐड करेंगे, बाकी जो भी 3-4 जो को आपने ट्रेड को चॉइस किया ना उसको सबसे पहले रिमूव करेंगे और उसके बाद ना दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। दोस्तों एक क्वेश्चन और भी है दोस्तों, वो स्टूडेंट हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट कहते हैं सर लॉक करना ज़रूरी होता है या नहीं। देखिए दोस्तों लॉक करना और सेव में क्या डिफरेंस है वो भी आप लोग समझ लीजिए। देखिए अगर आप कोई भी ट्रेड है आपका, अगर उसको लॉक कर देते हो ना तो लॉक करने का मतलब ये होता है कि आप उसके अंदर कोई भी जो है चेंज नहीं कर सकते हैं, वो सिर्फ आपका जो है भी ट्रेड आपने चॉइस किया वो लॉक हो गया। लेकिन सेव एंड कंटिन्यू में क्या होता है ना दोस्तों, इसके अंदर जो है आप 4-5 अगर कॉलेज या ट्रेड को चॉइस करते हो तो वो आपका सेव हो जाता है और अगर आप जो है बदलना चाहे तो बदल सकते हैं। तो यही डिफरेंस होता है और कुछ नहीं होता। ऐसा नहीं होता कि लॉक करने से जो है नेम आता है, सेव करने से नेम नहीं आता। तो इनमें से ऐसा कुछ नहीं होता, ये सिर्फ एक प्रोसेस है जो मैंने समझाने की आपको कोशिश करी है, ठीक है। I hope आप समझ गए। आप दोस्तों उन स्टूडेंट का भी प्रॉब्लम सुन लेते हैं जो जिन स्टूडेंट का जो है फोर्थ थर्ड Merit List में जो है कॉलेज में नेम तो आ गया था, परंतु जो है उनके घर से जो है काफ़ी ज़्यादा दूर जो है कॉलेज पड़ रहा था, ठीक है ना। जैसे एक एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे एक स्टूडेंट है, इन्होंने जो है ये आपके 4-5 कॉलेज है इनमें जो है फिल किया, लेकिन उनके जो घर के पास है ना सिर्फ ये 3 कॉलेज है और ये 2 कॉलेज जो है उनके घर से काफ़ी ज़्यादा दूर है। तो अब आपको क्या करना है, जैसे ही आपकी 4th Round की चॉइस फिलिंग ओपन की जाएगी ना 20 अगस्त को। तो अब आपको क्या करना है कि जो भी आपने जो ये दो एक्स्ट्रा जो आपने जो आपके घर से काफ़ी दूर है, इसको सबसे पहले आपको कैंसिल करना पड़ेगा, ठीक है ना। और फिर जो है आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। यही आपका जो है सॉल्यूशन है। अगर आप ऐसा नहीं करते हो ना दोस्तों, तो ऐसे ही आपका नेम आता रहेगा दूर दूर कॉलेज में और आपका जो है एडमिशन भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपको पता ही है कि ये 4th Round है, इसके बाद जो है फिफ्थ राउंड होगा, उसके बाद अगर सीट बची तभी सिक्स्थ राउंड होगा, नहीं तो आपकी जो है सीटें सारी जो है आ, आ, भर दी जाएगी और जो है आपकी सीटें नहीं होगी तो आपका एडमिशन नहीं होगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिली होगी। और अगर वीडियो दोस्तों पसंद आई होगी तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।